17.2 प्राकृतवास एवं पर्यावरण के घटकों के मध्य अंतर संबंध। The interrelationship between natural component in a habitat. आइए हम अपने प्राकृतवास और पर्यावरण के सजीव निर्जीव घटकों के मध्य अंतर संबंध को जानें। क्रियाकलाप एक, आप सुबह सोकर उठने के बाद से रात में सोने तक अपनी दिनचर्या को कुछ समय तक सोचें और एक दिन में आपके द्वारा उपयोग में लाई गई आवश्यक वस्तुओं की सूची बनाएँ। सूची में आपके सांस लेने के लिए आवश्यक हवा, उपयोग में लाया गया टूथब्रश, पानी, दूध या चाय जो आप पीते हैं आदि सभी चीज़ों को शामिल करें। अब इस सूची की वस्तुओं के सामने उनकी प्राप्ति के स्रोत लिखें। जैसे आपके कपड़े यदि सूत से बने हैं तो सूत कपास के पौधों से प्राप्त होता है और आपकी चप्पल यदि प्लास्टिक से बनी है तो प्लास्टिक पेट्रोलियम पदार्थ से प्राप्त होता है। दिखाई गई सारणी एक दिन की दिनचर्या के आधार पर बनाई गई है। यदि हम इसे एक सप्ताह, एक माह, एक वर्ष अथवा पूरे जीवन काल के लिए बनाते हैं तो अन्य सजीव और निर्जीव घटकों पर हमारी अंतर्निर्भरता स्पष्ट रूप से दिखाई देगी। हमारे लिए अनिवार्य अजैविक घटक कौन-कौन से हैं? ऐसे जैविक घटक कौन-कौन से हैं जिनके बिना हमारा जीवन असंभव है? अब आपको यह एहसास हुआ होगा कि हम कई जीवों से संबंध रखते हैं, कुछ बहुत जरूरी, कुछ कम महत्वपूर्ण। ऐसे ही सभी का जीवन विभिन्न जीवों पर निर्भर है, अर्थात सभी जीवों के मध्य अंतर संबंध है, चाहे वह आप हो या गुलाब, शेर हो या फफूंद। प्रत्येक जीव किसी न किसी समुदाय का हिस्सा है, वह अन्य सजीव व निर्जीव घटकों से जुड़ा है।